आज हम आपके लिए लेके आए हैं butterfly का curve stainless steel pressure cooker. ये काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में है। इसमें 1.48 केजी वेट है। साथ ही जो इसका जो बॉटम है वो फास्ट कुकिंग के अकॉर्डिंग बना हुआ है। यहाँ पे साइड में ये भी दिया हुआ है, देखिए। और ये दो लीटर का कुकर है। इसमें हमको पाँच साल की वारंटी मिली है। इस पर आईएसआई मार्क है। जिस चीज़ में आईएसआई मार्क होता है वो चीज़ इस्तेमाल करने में काफ़ी सेफ़ होती है। अब हम इसको खोलते हैं और इसको बाहर निकालते हैं। इसकी पैकिंग बहुत अच्छी आती है। देखिए इसका हैंडल वगैरह कितना सेफली पैक किया हुआ है ताकि डैमेज ना हो। सारी चीज़ें प्लास्टिक बैग में है और सेफली पैक है। इसके साथ हमको मिला है वारंटी कार्ड जिसमें सारी डिटेल्स दी हुई है। देखिए इसमें सब कुछ डिटेल में दिया हुआ है। अब हम इनको प्लास्टिक बैग से निकाल लेंगे। हमने कुकर को इस प्लास्टिक बैग से निकाल लिया है। देखिए इसकी बॉडी स्टील बॉडी है और दिखने में भी काफ़ी सुंदर लग रहा है। कुकर का लीड काफ़ी हैवी है और अच्छी क्वालिटी का है, देखिए, और काफ़ी मजबूत भी है। क्वालिटी वाइज ये अच्छा है। इसका जो गैस किट दिया हुआ है, ये जो गैस किट है ये सिलिकॉन का है जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। इसके ऊपर भी हमको आईएसआई मार्क दिया हुआ है। देखिए यहाँ पर हमको इसमें भी गैस किट के ऊपर भी आईएसआई मार्क मिला हुआ है। इससे भी पता पड़ता है कि इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और इसको लगाने में भी बहुत आसान है। देखिए इजीली फिट हो गया ये। इसके साथ ही इमरजेंसी में प्रेशर निकलने के लिए इसमें एक सेफ्टी आउटलेट भी है। देखिए ये रही। इसलिए इसमें खाना बनाना काफ़ी सेफ रहता है। इसके साथ ही इसमें एक स्पेशल लॉक अरेंजमेंट भी है। देखिए कुकर में भी ऐसा मार्क बना हुआ है, ऐसा ही मार्क लीड में भी दिया हुआ है और इसकी वजह से लॉक आसानी से लग जाता है। इसका लॉक और इसको बंद करना बहुत ही आसान है। देखिए हमने ढक्कन लगाया और हल्का सा घुमाया और हमारा कुकर लॉक हो गया। इसी तरीके से इसको खोलना भी आसान है, थोड़ा सा घुमाया और ढक्कन खुल जाता है। काफ़ी हैवी बॉटम है इसका, काफ़ी जो इसका बेस है काफ़ी मजबूत है। कुकर के बेस को हम पैन की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। इसका बेस हैवी होने की वजह से इसमें खाना जलेगा नहीं। बर्तन का बेस अगर हैवी होता है तो खाना जलने का रिस्क कम हो जाता है और खाना अच्छे से बनता है।
इसका जो ऊपर का बेस है वो ब्रॉड है, तो ब्रॉड होने की वजह से हम इसमें जो मसाले भूनते हैं वो आसानी से हम भून पाते हैं और उनको देख भी पाते हैं। कुकर बहुत ही हेवी स्टेनलेस स्टील मटेरियल से बना हुआ है, ये इसका बेनिफिट है। और साथ में इसमें हम इसको गैस और इंडक्शन दोनों पर यूज़ कर सकते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा बेनिफिट है हमको। ये दो लीटर का कुकर है। अगर आपको कम क्वांटिटी में खाना बनाना है तो बहुत आसान हो जाता है बनाना। इसके साथ ही जो इसका बेस है देखिए, जैसा कि मैंने बोला था ये इंडक्शन बॉटम है, तो ये बिल्कुल फ्लैट है ताकि इसको इंडक्शन पर यूज़ करने में हमको आसानी होती है। इसको हम इंडक्शन और गैस दोनों पर यूज़ कर सकते हैं। इसका बेस का ये बेनिफिट है हमको। इसके हैंडल की ग्रिप भी काफ़ी अच्छी है और काफ़ी मजबूत है। हम इसको यूज़ करने से पहले इसके साथ जो हमको व्हीसल मिली है वो लगा कर दिखाते हैं। ये रही व्हीसल। का, काफ़ी सारे कुकरों के साथ दो व्हीसल भी आती है, लेकिन इसके साथ एक ही है। इसको लगाना बहुत ही आसान है। इस तरीके से इसके ऊपर लगा के थोड़ा सा प्रेस करना है नीचे की तरफ और ये फिट हो जाती है। अब हम आपको इसमें चावल बना के दिखाते हैं। मैंने यहाँ पर एक कटोरी चावल को धोकर भिगो के रखा था। सबसे पहले हम उसका पानी निकाल देंगे। इसको मैंने 20 मिनट पहले धोकर भिगो के रखा था। अगर हम चावल इस तरीके से धोकर और पहले ही भिगो कर रखते हैं तो बहुत अच्छे और खिले खिले बनते हैं। कभी भी चावल बनाने हो तो ये प्रोसेस कर लेनी चाहिए। हमने यहाँ पर चावल का पानी निकाल दिया है। अब हम इसको कुकर में बनाते हैं। हमने यहाँ पर इंडक्शन पे कुकर गर्म होने के लिए रखा था। इसमें हम एक छोटा चम्मच तेल ले रहे हैं। तेल गर्म हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी। तेल गर्म हो गया है, अब हम इसमें पानी डाल रहे हैं। यहाँ मैं एक कटोरी पानी डाल रही हूँ क्योंकि मैंने एक कटोरी चावल लिए हैं। जब हम कुकर में चावल बनाते हैं तो चावल में पानी कम जाता है। जितना हम चावल लेंगे उतना ही हम पानी लेंगे। अब हमने जो चावल धोए थे वो इसमें डाल देंगे। इसके साथ अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक। आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अब हम इसका लीड लगा देंगे। इसका ढक्कन लगाकर एक व्हीसल आने देंगे। इसका ढक्कन लगा दिया है हमने। एक व्हीसल आते ही हम इसको बंद कर देंगे। चावल जल्दी पक जाता है। अब हम इसको बंद कर देंगे। एक व्हीसल आ चुकी है। अब इसमें प्रेशर ख़त्म हो जाए उसके बाद हम ढक्कन खोल के देखेंगे। प्रेशर ख़त्म हो गया है। अब हम ढक्कन खोल के देखेंगे।
देखिए हमारे चावल अच्छे से बन गए और कितने खिले खिले बने, आप देख सकते हैं। एक एक चावल एकदम खिल के बना है और पूरा पक गया है। चावल चेक कर लेते हैं, देखिए अच्छे से पक गया है। इस कुकर में खाना बनाने से हमारे समय की बचत हो रही है और खाना भी अच्छा बन रहा है। देखिए, और इसको इंडक्शन पर बनाना भी बहुत आसान है। आप इसको गैस पर तो यूज़ कर ही सकते हैं, साथ में इंडक्शन पर भी। तो मैंने इसको इंडक्शन पर बनाया। देखिए इसको इंडक्शन पर बनाना कितना आसान है। सिर्फ ये pressurecooker का बटन प्रेस करना है। देखिए मैं दिखाती हूँ। इंडक्शन में ये ऑन का बटन है, इसको ऑन करना है, फिर ये pressurecooker का बटन हमको दबाना है। उसके बाद बस हम कुकर को रखकर आराम से कुक कर सकते हैं खाना। आप इस कुकर को ज़रूर ट्राई करें और मुझे बताएं कैसा लगा।